हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप अच्छे ही होंगे। तो सबसे पहले बड़ों को प्रणाम और छोटों को हाय। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं किचन में, शाम के टाइम हो रहा है लगभग साढ़े छः सात बजे का, और मेरे हसबैंड को इतना पसंद आया कि वो तीसरी बार लेके आ गए। तो जिसे कि हम jhinga, turai या nenua जो भी आप कहते हो, हमारे यहाँ इसे jhinga कहते हैं। तो चलिए इसको कट कर लेते हैं। और यहाँ मैं कट करके लेके आ गई हूँ, लंबे स्लाइसेस में इसको छील के धुल के अच्छे से कट कर लिया था। यहीं पे चढ़ा रही हूँ मैं गैस पे कढ़ाई, और कढ़ाई के गर्म होते ही ना इसमें डालेंगे हम सरसों का तेल, क्योंकि खाना हम सरसों के तेल में ही खाते हैं और स्वाद भी ना हमें इसी में आता है। तो यहाँ पे डाला है तेल, और तेल को होने देंगे थोड़ा गर्म। गर्म होते ही डालेंगे उसमें लगभग आधा चम्मच जीरा, और जीरा जैसे ही चटक जाएगी ना हमारी, वहीं पे डाल रही हूँ लाल सूखी लाल मिर्च। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, सोना सोना सा। तो दो मैंने यहाँ पे दो डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग तीखेपन के हिसाब से डाल सकते हैं। और यहीं पे तीन से चार लहसुन की कलियों को मैंने छील के बारीक कट कर लिया था धुल के, उसको डाल रही हूँ। और अपने चेहरे को बचाते हुए आप ध्यान से खाना बनाएं और थोड़ा चेहरे को ना कढ़ाई से दूर रखें। और वहीं पे दो बड़े साइज़ के प्याज को ना मैंने लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया था, उसको डाल रही हूँ ऑयल में लहसुन के फ्राई होने के बाद। और प्याज को जब तक ये सुनहरा ना हो जाए ना तब तक हम फ्राई करेंगे। इसमें थोड़ा ज़्यादा ही सुनहरा कर लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट मतलब टेस्ट आएगा आपकी turai की सब्जी का, यानी कि jhinga की सब्जी का। तो यहाँ पे लगातार चलाते हुए मैंने हाई फ्लेम पे इसे दो से ढाई मिनट चलाया था। और ये देखिए बराबर पूरे जो प्याज है ना बिल्कुल एक जैसे गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं। तो इसी तरह से हमें इसे गोल्डन ब्राउन कर लेना। और जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे, मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के दो टमाटर को रफली ही साइज़ में कट, यानी रफली ही कट कर लिया था छोटे साइज़ में। और इसको लगातार चलाते हुए ना इसे हमें भूनना है। तो इसी वक्त इसमें ना हम थोड़े से सूखे यानी कि बेसिक सूखे मसाले डालेंगे, जिससे हमारी टमाटर ना जल्दी गल जाएगी, पक जाएगी। तो यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है नमक, आधा चम्मच डाला है मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, छोटे वाले चम्मच से। आप अपनी सब्जी की क्वांटिटी पे आ, मसाले को डाल सकते हैं। और यहाँ पे जो jhinga था ना वो एक के जी था वज़न में, और ये वाला jhinga का टेस्ट तो हमें कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है, ऊपर से हेल्दी तो होता ही है। तो यहाँ पे देखिए टमाटर बिल्कुल अच्छे से पक गया है और सोना भी हो गया, यानी कि गोल्डन वो भी हो गया अच्छे से भुन के मिक्स हो गया है प्याज में। तो वहीं पे डालेंगे हम कटे हुए jhinga को, nenua को। और उसको डालने के बाद ना हमें बिल्कुल अच्छे तरीके से इसे चलाना है ताकि मसाला जो है ना हमारे ये nenua में अच्छे से मतलब कोट हो जाए। तो आप देख रहे होंगे हमारा जो jhinga है वो अच्छे से मसाले में मिल गया है अच्छे से। लगभग मैंने दो से ढाई मिनट इसे भून लिया था हाई फ्लेम पे ही। और यहीं पे ना मैंने लगभग तीन से चार मुट्ठी मूंग दाल धुल के रख लिया था पहले ही, उसे डालेंगे बीच में इस तरह से गड्ढा करते हुए, जैसे कुआँ के जैसे बीच में बनाते हैं, उसी में डालेंगे हम मूंग दाल। और क्योंकि बीच में इसलिए ना कि जब पानी छोड़ेगा ना हमारा ये jhinga तो मूंग दाल जो है ना वो अच्छे से डूब जाए। और बीच में करछी नहीं लगाएँगे, इस तरह से साइड साइड से ना झींगे को उठाते हुए, यानी कि nenua को उठाते हुए उसके ऊपर से ढक देंगे दाल के ऊपर से, और ऊपर से कर देंगे कवर, ताकि हमारा जो jhinga है ना वो अच्छे से पक जाए। और गैस का फ्लेम कर देंगे हम लो। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक प्लेट और ले लिया है चार aam, कच्ची कैरी, यानी कि जिसे आप कह सकते हैं, इसका जो टेस्ट है ना, यानी कि खट्टा खट्टा बहुत अच्छा लगता है गर्मियों में। और अभी तो aam का सीज़न है, ये फ़ायदा भी करता है हमें, मतलब गर्मियाँ में लू वगैरह लगने से। तो मैंने चारों aam को छील लिया है, ये वज़न में ढाई सौ ग्राम है, और छील के ना इसको अच्छे से छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चारों aam को ना बिल्कुल छील के अच्छे से छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और कट करने के बाद इसको ना हम तब तक रख लेते हैं साइड में, और यहाँ पे देख लेते हैं हम अपने jhinga की सब्जी को। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से पानी छोड़ चुका है हमारा jhinga, और अंदर में जो दाल है ना वो भी बिल्कुल अच्छे से फूल चुका है, यानी कि पक चुका है। लगभग सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट हमारा जो दाल है वो पक चुका है। तो यहाँ पे लगातार इसे चलाते हुए ना थोड़ी देर फिर से भून लिया है, लगभग एक मिनट, और इसे ट्रांसफ़र कर देंगे हम लो फ्लेम पे ही नेक्स्ट साइड में, ताकि हमारी chutny का जो काम है ना वो भी पूरा हो सके। यहाँ पे गैस जला हुआ है और यहीं पे रख दिया है मैंने तवा। तवा लोहा का लिया, आप इस जगह ना कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास एक्स्ट्रा कढ़ाई है तो। और यहीं पे डाल रही हूँ आधा चम्मच ऑयल, यानी कि सरसों का तेल। और सरसों के तेल डालने के बाद थोड़ा सा पहले मैं jhinga की सब्ज़ी को ढक देती हूँ ताकि और जो है ना वो दाल हमारा अच्छे से पक जाए। और यहीं पे लिया है तीन से चार सूखी लाल मिर्च, उसी के साथ लिया है डेढ़ चम्मच खड़ा धनिया और आधा चम्मच लिया है अजवाइन, और उसी के साथ ले रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, या आप कह सकते हैं एक चम्मच नमक। और इसे ना हमें बिल्कुल सोना सा, जब तक खुशबू ना आ जाए हमारे धनिया से और अजवाइन से, तब तक हमें इसे भूनना है। और मिर्ची को भी ना गोल्डन कर लेना है, यानी कि सोना सोना सा कर लेना है। फूल जाएगी हमारी मिर्ची जब अच्छे से भुन जाएगी तो। तो बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी थी, तो गैस को यहाँ पे कर दिया है मैंने ऑफ, और इसको लगातार चलाते रहेंगे वरना ये जल जाएगी। और इसे निकाल लेंगे हम किसी बर्तन में। तो यहाँ पे मैं प्लेट में निकाल रही हूँ। आप थोड़ी देर पहले गैस को बंद करके, अगर आपको थोड़ा लेट से काम है, ठंडा होने के लिए टाइम है आपके पास, तो आप तवे पे भी छोड़ सकते हैं। थोड़ा कम भुनेंगे तो थोड़ी देर में वो अच्छे से भुन जाएगा। और यहीं पे aam को और मिर्ची को, <laughs> यानी कि जो हमने भुना था ना मसाले, उसको लेके आ गई हूँ मैं यहाँ साइड में, आ, मिक्सी के बगल में। और लिया है छोटा वाला जार, आप चाहे तो मीडियम जार भी ले सकते हैं। मेरा इसमें अच्छा पिसता है इसलिए मैंने छोटा वाला जार लिया है। और उसी में जो हमने मसाले भुने थे ना खरे वाले, उसको डाला है। उसी के साथ डाल रही हूँ ये हमारे कच्ची कैरी को, जिसको हमने कट करके रखा था।
तो ये थोड़ा सा ज़्यादा अभी फुल हो गया है, ज़्यादा भर गया है, इसलिए मैंने बोला अगर आपके पास मीडियम वाला ज़्यादा अच्छे से पिसता हो तो वो ले। मेरा ये थोड़ा अच्छे से पिसता है इसलिए मैंने छोटा वाला ही जार लिया। पिसने के बाद इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाएगी, तो थोड़ा सा इसे चलाएंगे। और अगर ना पिसे ना, पिस जाए तो कोई बात नहीं, ना पिसे ना तो आप इस पर थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर आपको पतली चटनी चाहिए तो आप थोड़ा ज़्यादा भी पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पाँच से छः चम्मच पानी डाला था और पानी डालने के बाद मैंने पीसा ना तो बिल्कुल अच्छे से हमारा जो ये आम है ना, यानी कि कच्ची कैरी है ना, उसकी चटनी पीस गई। और आप देख रहे होंगे कितना अच्छा कलर भी आया है। तो चटनी हमारी बन के तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। मुझे तो खैर पर्सनली बहुत पसंद आती है और मेरे बच्चों को भी। तो अगर आपने कभी नहीं बनाया होगा तो प्लीज़ ट्राई करने के बाद मुझे ट्राई कमेंट में बताएं कि आपका कैसा बना। ये भी देख लेते हैं हम अपने सब्जी को, थोड़ा सा एक बार चला दिया है सब्जी को और फिर से ढक के छोड़ दिया लो फ्लेम पे ही, ताकि हमारा हर चीज़ ना बिल्कुल अच्छे से पक जाए। और फिर से तवे को इधर चढ़ा दिया है धुलने, धुल के दूसरे साइड में गैस पे। और यहीं पे ना मैंने बीच में आटा भी अपना लगा लिया था। आजकल गर्मियों में ना थोड़ा पहले आटा लगाना तो आटा जो है ना थोड़ा खिंचने खिंचने सा लगता है, तो आप देख रहे होंगे थोड़ा ज़्यादा ही सॉफ्ट हो गया है आटा, क्योंकि जब मैंने सब्जी चढ़ाई थी उसके बाद ही आटा लगा लिया था। तो यहाँ पे रात के खाने की तैयारी बिल्कुल अच्छे से हो चुकी है। तो यहाँ पर अब मैंने ना roti बोल बेलना स्टार्ट कर दिया है। तो मैं रात को भी गौ माता के लिए roti बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह ना कभी-कभी मैं उठती हूँ और गौ माता ना गेट पे खड़ी रहती हैं, तो इसलिए। और यहाँ पे मैं ना पहली roti बेलना स्टार्ट कर चुकी हूँ। और इसी के साथ आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आएगी ना तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पे क्लिक कर लेना, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो यहाँ पे जो roti है ना, हम मेरे और मेरे हसबैंड के लिए बन के तैयार है। बच्चों ने बीच में ही ले लिया चटनी के साथ roti. तो यहाँ पे पिछला डालते हैं किसके किसके यहाँ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे जो हमारी सब्जी है ना बिल्कुल सफिशिएंट, बिल्कुल जैसा होना चाहिए ना वैसा पक के तैयार है। और कलर भी आप देख रहे होंगे सब्जी की कितनी अच्छी आई है ना। तो फिर से इसे चला लेंगे बिल्कुल अच्छे से। अगर आप चाहें तो इसे थोड़ा और भी भून सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी roti में ना इस तरह की होती है तो खाने में ज़्यादा मज़ा आता है। roti के आप चावल के साथ भी ऐसी सब्जी को खा सकते हैं। तो सब्जी हमारी जो है ना बिल्कुल बन के तैयार है। आप देख रहे होंगे कलर, टेस्ट सारा कुछ, मतलब कलर से भी थोड़ा टेस्ट पता चलता है ना, दिखने में अगर अच्छी होगी तो खाने में भी अच्छी ही लगती है। तो यहाँ पे हम अपनी थाली लगा लेते हैं। ये भी मैंने निकाल लिया है एक कटोरी में सब्जी को। आप देख रहे होंगे सब्जी थोड़ी थोड़ी ठंडी हो रही है ना, तो और भी मतलब सूखती जा रही है, यानी कि रस जो है ना ग्रेवी थोड़ी सी जो हमने छोड़ी थी दाल वाली, तो वो थोड़ी सी सूखती जा रही है। और सब्जी के साथ यहाँ पे रखा है मैंने चटनी। चटनी बहुत ही अमेजिंग लगती है, गर्मियों में तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। और उसी के साथ रख रही हूँ यहाँ पे मैं roti. Roti मैंने फटाफट से बनाई थी, घी लगा के रखा है। roti बहुत थोड़ी देर तक सॉफ्ट रहती है घी लगाने से भी। जो हवा चल रहा है ना इस गर्मी में, थोड़ी जल्दी मतलब खाना वगैरह सूख जाते हैं, बर्तन वगैरह। और उसी के साथ रख रही हूँ थोड़ा सा salad प्याज और खीरे का।
तो ये देखिए हमारी जो थाली है ना वो बन बन के बिल्कुल तैयार है। sponge gourd की सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही हेल्दी। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।